Very good morning students. यदि आप इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो आपको Tenses को बहुत अच्छी तरह से स्ट्रॉन्ग बनाना पड़ेगा और <coughs> इसीलिए बिगनर्स के लिए हमने एक टेंस से रिलेटेड एक वीडियो सीरीज शुरू की है, जिसमें मैं पहली वीडियो अपलोड कर चुका हूं, जिसमें हमने कुछ Tenses के नेम और Tenses के टाइप्स के बारे में बात की है। इस सेकंड वीडियो में हम टेंस से रिलेटेड कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करेंगे जो बारह टेंस सीखने के लिए बहुत ज़रूरी हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो हम शुरू करते हैं ये हमारी वीडियो। सबसे पहले मैं देख रहा हूँ, जैसे मैंने टाइटल लिया है tenses, word order and other important things. Tenses इससे पहले वाली वीडियो में मैं कवर कर चुका हूँ बारह Tenses के नेम और उनका मतलब हिंदी में। अगर आपने नहीं देखी है तो वो आप देख लीजिए। और इसके आगे देख रहे हैं हम word order of affirmative sentences. पहले मैं बात कर लूँ वर्ड ऑर्डर का मतलब है जब हम सेंटेंस को हिंदी का कोई सेंटेंस हमें दिया और इंग्लिश में हम उसको ट्रांसलेट कर रहे हैं तो इंग्लिश में शब्दों का इंग्लिश मीनिंग तो हम उसमें याद कर लेते हैं, पता होता है, लेकिन उनको किस तरीके से एडजस्ट करना है, कहाँ Subject यूज करना है, कहाँ हेल्पिंग Verb यूज करनी है, all these things are very important. ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं सीखना, जानना। ठीक है, तो इसलिए हम देखेंगे जो बारह Tenses में हम पढ़ते हैं उसमें हम कुछ सेंटेंसेस भी पढ़ते हैं। वैसे तो सेंटेंसेस पांच प्रकार के अलग तरीके से होते हैं, लेकिन इसमें स्पेशली हम एसर्टिव सेंटेंसेस और इंटरोगेटिव सेंटेंसेस के दो दो टाइप्स को हम आ, कवर करेंगे वर्ड ऑर्डर में। देखेंगे word order of affirmative sentences. जैसे हमें पता चल जाता है सेंटेंस एफर्मेटिव है तो उसमें हम सबसे पहले क्या यूज करते हैं, Subject. उसके बाद यूज करते हैं हम हेल्पिंग Verb फर्स्ट, उसके बाद हेल्पिंग Verb सेकंड, उसके बाद मेन Verb, Object और compliment. इस तरीके से हम सेंटेंस को एडजस्ट करेंगे सारे वर्डों को सेंटेंस में। तो अब आप ये देख रहे होंगे हेल्पिंग Verb फर्स्ट और हेल्पिंग Verb सेकंड, ये क्या चीज़ होती हैं। तो इसमें कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, मैंने कुछ थोड़ा सुविधा के लिए इनको इस तरीके से मान लिया है। जैसे मान के चलिए कई सारे सेंटेंस ऐसे होते हैं Tenses जिनमें केवल एक ही हेल्पिंग Verb होती है। जैसे मान के चलिए डू है या डज है या डिड है, तो इनमें केवल एक ही हेल्पिंग Verb होती है। लेकिन कुछ ऐसे वर्ड होते हैं, ऐसी हेल्पिंग Verb भी हैं जैसे हैज बीन। तो हैज बीन का मतलब एक हैज को मैंने हेल्पिंग Verb फर्स्ट मान लिया है और बीन को मैंने हेल्पिंग Verb सेकंड मान लिया है। और ऐसा क्यों है ये आप आगे जानेंगे कि ऐसा मैंने क्यों किया है सुविधा के अनुसार। आगे देखेंगे नेगेटिव सेंटेंस का ऑर्डर। सबसे पहले Subject एस यू बी करके मैंने दिया है, हेल्पिंग Verb फर्स्ट, उसके बाद नॉट, उसके बाद हेल्पिंग Verb सेकंड। ये देखिएगा, मान के चलिए कि यदि यहाँ हैज बीन होता तो हैज बीन का मतलब क्या होता कि हैज हम यहाँ लेते हैं हेल्पिंग Verb फर्स्ट के रूप में, उसके बाद हमें नॉट लेना है, उसके बाद में फिर हमें बीन का प्रयोग करना है। ठीक है, तो ये कहीं कंफ्यूजन ना हो कि नॉट को कहाँ यूज करना है, इसलिए मैंने हेल्पिंग Verb फर्स्ट और हेल्पिंग Verb सेकंड का नाम इनको दिया है। उसके बाद मेन Verb, Object और प्लस कॉम्प्लीट compliment हम लास्ट में लगाते हैं। ठीक है, इंटेरोगेटिव फर्स्ट, फर्स्ट टाइप का मतलब जिनमें क्या शब्द सबसे पहले आता है। जनरली सभी बच्चे इस बात को जानते हैं कि जिनमें सबसे पहले क्या शब्द आता है वो इंटेरोगेटिव फर्स्ट टाइप होते हैं, और उनको हम इंग्लिश के आधार पर पढ़ें तो उनको ये भी बोलते हैं यस और नो आंसर टाइप क्वेश्चंस, यानी ऐसे क्वेश्चन, ऐसे इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस जिनका हम उत्तर यस या नो में दे सकें। जैसे क्या आपने खाना खा लिया है, यस और नो। ठीक है, तो या तो ऐसे देख लीजिए कि इनके सबसे पहले क्या आया हुआ होगा, या फिर इस तरह से देख लीजिए कि इनका उत्तर हम, आंसर हम यस और नो में दे सकते हैं। ऐसे सेंटेंसेस हमारे होते हैं इंटरोगेटिव फर्स्ट टाइप। अब इनका वर्ड ऑर्डर कैसे रखते हैं ये देखेंगे। इंटरोगेटिव फर्स्ट टाइप का वर्ड ऑर्डर देखेंगे। यहाँ इंटरोगेटिव फर्स्ट टाइप, ये helping verb first, subject, not और हेल्पिंग verb सेकंड। अब इसमें यही देख लीजिएगा, अगर मान के चलिए ये इंटरोगेटिव फर्स्ट टाइप है और इसमें हैज बीन आया लगाना होता तो हम हैज को यहाँ यूज करेंगे, फिर Subject लेंगे, नॉट, उसके बाद हेल्पिंग verb सेकंड यानी बीन हम यहाँ लेंगे, मेन verb, Object और compliment. इस तरह से हम इंटरोगेटिव सेकंड का वर्ड ऑर्डर यूज करेंगे। थर्ड नेक्स्ट देखेंगे interrogative second type. Interrogative second type क्या होते हैं, जिनमें क्वेश्चन वर्ड हिंदी वाले वाक्यों में के बीच में आता है। मतलब जैसे कि आपने खाना क्यों नहीं खाया है, तो क्यों जो वर्ड आया बीच में आया है, इसको हम कहेंगे इंटरोगेटिव सेकंड टाइप। अब इंटरोगेटिव सेकंड टाइप का हमें वर्ड ऑर्डर कैसे रखना है, ध्यान देंगे। सबसे पहले हमें रखना है क्यू डब्ल्यू, मतलब क्वेश्चन वर्ड, सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड, उसके बाद हेल्पिंग verb फर्स्ट। मान के चलिए अगर हेल्पिंग verb केवल एक ही सिंगल verb है तो उसको हम हेल्पिंग verb को यहीं रख देंगे। मान के चले कि हमें डज यूज करना है तो हम केवल डज को यहीं पर यूज करेंगे और उसके बाद Subject यूज करेंगे, नॉट यूज करेंगे। लेकिन अगर डज नहीं है, मान के चलिए हैज बीन है, तो यहाँ पर हमें हैज लेना था और यहाँ पर Subject, नॉट और बीन को हमें यहाँ पर यूज करना था। ठीक है स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद मेन verb, Object, compliment. इस तरीके से हमारे जो चार सेंटेंसेस हम जनरली Tenses में पढ़ते हैं, कंफ्यूज मत होइएगा, सेंटेंसेस हमारे चार नहीं बल्कि पांच होते हैं, लेकिन जो हम Tenses के अंतर्गत पढ़ते हैं वो केवल हम यही पढ़ेंगे। ठीक है, और इनके वर्ड ऑर्डर मैंने दिए हैं, एक बार इनको बहुत अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। इन्हीं वर्ड ऑर्डर का रिपीटेशन होगा हर बारह टेंस में से, चाहे हम प्रेजेंट इंडेफिनिट पढ़ रहे हैं, चाहे प्रेजेंट कंटिन्यूअस पढ़ रहे हैं, प्रेजेंट परफेक्ट पढ़ रहे हैं। केवल हमको क्या करना होगा कि हेल्पिंग verb मान के चलिए है डू डज आता है प्रेजेंट इंडेफिनिट में, तो वहाँ डू और डज इसके स्थान पर यूज करेंगे, और यदि आगे कोई और भी आता है तो यहाँ पर हेल्पिंग verb फर्स्ट और हेल्पिंग verb सेकंड जरूरत के हिसाब से हम यहाँ पर वो यूज कर लेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, और इसके आगे भी हमारे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जैसे कि बीच में आया था Subject, helping verb, main verb, object. तो ये क्या होते हैं इनको भी जानना एक बार बहुत ज़रूरी होता है कि Subject क्या है, हेल्पिंग Verb क्या है, मेन Verb क्या है, तभी तो हम उनको सही स्थान पर यूज कर सकते हैं। तो मैंने ये वीडियो में आगे लिया है पार्ट्स ऑफ ए सेंटेंस। अब यहाँ भी देखिए एक सेंटेंस के पार्ट की बात करें तो पार्ट्स, प्रेडी, Subject, प्रेडिकेट और Subject के भी अलग-अलग पार्ट्स होते हैं, प्रेडिकेट के भी अलग-अलग पार्ट होते हैं। लेकिन क्योंकि यहाँ हम जो ये वीडियो बना रहे हैं केवल इसलिए बना रहा हूँ मैं ताकि बारह Tenses को बढ़िया तरीके से समझा जा सके कि हम Subject क्या यूज करते हैं, हेल्पिंग Verb क्या कहाँ यूज करते हैं। ठीक है, तो इनको थोड़ा शॉर्ट में लेंगे लेकिन कुछ मेन चीज़ें लेंगे जो ज़रूरी हैं। Subject, Subject का मतलब हिंदी में होता है कर्ता, और कर्ता का मतलब होता है कार्य करने वाला या जिसके बारे में कोई बात कही गई हो। ठीक है, दोबारा देख लें, कर्ता Subject कौन होता है? कार्य करने वाला। हेल्पिंग Verb देखेंगे, हेल्पिंग Verb क्या है? सहायक क्रिया। हेल्पिंग Verb मुख्य क्रिया के साथ मिलकर अर्थ स्पष्ट करती है। यानी जो बारह टेंस होते हैं उनमें कौन सा, अगर इंग्लिश का कोई सेंटेंस दे दिया जाए तो उसमें अगर हम पहचान करेंगे तो हेल्पिंग Verb और मेन Verb के कॉम्बिनेशन से ही हमें पता चल पाएगा कि इसका वास्तव में टेंस क्या है। ठीक है, और बारह Tenses की हेल्पिंग Verb अलग-अलग निश्चित है, मतलब सबकी अलग-अलग होती है। ये आपको बारह टेंस के आधार पर अपने दिमाग में एक बार सेट करनी है, उसके बाद आप इनको यूज कर पाएंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हैं। एक होती है मेन Verb। मेन Verb किसे कहते हैं ये जानना भी जरूरी है। मेन Verb क्या है? वह शब्द जिससे किसी कार्य के होने का पता चलता है, इसे एक्शन वर्ड भी कहते हैं। जैसे मान के चलिए, हाँ चलो अभी आगे मैं और Object बता दूं, उसके बाद एक एग्जांपल से आपको ये क्लियर करूंगा तो शायद आप इसको बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। ठीक है, Object क्या है? Object को हिंदी में कहते हैं कर्म, जिस पर या जिसके लिए कार्य किया जाता है वह Object कहलाता है। compliment क्या होता है? compliment का मतलब होता है पूरक। पूरक का मतलब है पूरा करने वाला, मतलब सेंटेंस में जितने भी वर्ड बच जाते हैं, देखें subject, helping verb, main verb तथा Object के अलावा के अतिरिक्त सभी शब्द या जो शब्द समूह होते हैं वो वाक्य को केवल पूरा करने का काम करते हैं, इसलिए हम उनको कहते हैं पूरक या compliment. ठीक है स्टूडेंट्स, ये थे हमारे अलग-अलग। अब हम देखेंगे यदि हम बात करें चपरासी घंटी बजाता है, तो इसमें आप देखें कि इसमें Subject क्या है, हेल्पिंग Verb क्या है और मेन Verb क्या है। तो सब देखेंगे, काम जो हो रहा है घंटी बजाने का हो रहा है, तो काम करने वाला कौन है? चपरासी। यानी घंटी कौन बजाता है? चपरासी। तो जो काम करने वाला है वो क्या हो गया हमारा? Subject. ठीक है, उसके बाद देखेंगे जो चपरासी कार्य कर रहा है, जो अपनी ऊर्जा लगा रहा है, वो किस पर लगा रहा है? घंटी पर काम कर रहा है। तो जो हमारी घंटी है वो हो गया हमारा Object. ठीक है स्टूडेंट्स, अब क्या है? बजाना। बजाना का मतलब बजाना कोई व्यक्ति का नाम नहीं है, कोई जगह का नाम नहीं है, बल्कि क्या है, एक क्रिया है, एक एक्टिविटी है। जैसे अगर वो हथौड़ी लेगा पियोन और उसको एक्शन करेगा तो दैट इज़ कॉल्ड हमारी verb. ठीक है, ये हो गई हमारी मेन verb. इसके साथ हमें हेल्पिंग verb और चूज करनी है और उसके बाद इसको हमें इंग्लिश में जो हमारा वर्ड ऑर्डर है उसके अकॉर्डिंग हमने इसको यूज कर लेना है, टेंस के अकॉर्डिंग। वो चीज़ें हम आगे पढ़ेंगे। बारह टेंस को हम कल शुरू कर रहे हैं एक एक टेंस को लेकर। तो हमारी ये वीडियो सीरीज़ लगातार आप देखते रहिए यदि आप वास्तव में टेंस और ट्रांसलेशन सीखना चाहते हैं, इंग्लिश लैंग्वेज सीखना चाहते हैं। Thank you very much students.